कानून में बदलाव के जरिए बैंक में रखे हुए करीब चालीस हजार करोड़ रुपए को भी राज्य को देने का प्रयास किया जा रहा है। कैंपा का जो बिल है वो अभी राज्यसभा में पिछली बार होना चाहिए था, नहीं हो पाया। इस बार फिर से राज्यसभा में आएगा। जैसे ही वो वहाँ पारित हो जाएगा तो चालीस हजार करोड़ रुपए की ये रकम राज्यों के बांटी जाएगी। सिस्टम से में पारदर्शिता बढ़ने की वजह से जो रकम बच रही है उसे भी केंद्र सरकार आपके साथ साझा करना चाहती है। एक उदाहरण के तौर पर अगर केरोसिन का ही हम उदाहरण लें तो आज गांवों में बिजली का कनेक्शन बढ़ रहा है। आने वाले तीन साल में सरकार का प्रयास है करीब पांच करोड़ परिवारों को नए गैस के कनेक्शन दिए जाएं। एलपीजी की सप्लाई भी और बढ़ेगी। इन प्रयासों का सीधा-सीधा असर ये पड़ेगा कि केरोसिन की खपत बहुत कम होगी। हाल ही में चंडीगढ़ प्रशासन ने चंडीगढ़ को केरोसिन की खपत से मुक्त किया, केरोसिन फ्री चंडीगढ़ बनाया। अब केंद्र सरकार ने एक योजना आपके सामने रखी है कि जैसे जैसे केरोसिन की खपत कम हो रही है, अगर उसको हम साइंटिफिक तरीके से कुछ काम करें और ज़रूरतमंदों को केरोसिन पहुंचाएं, इसके अगर व्यवस्था को हम सुदृढ़ करते हैं तो संभावना है कि बहुत बड़ी मात्रा में केरोसिन बच सकता है। केंद्र सरकार ने कहा है कि, कि आज केरोसिन में सब्सिडी के नाते जो खर्च होता है, अगर ये केरोसिन बचाया जाएगा तो पचहत्तर परसेंट ये जो बचत होगी वो राज्यों को शेयर कर दी जाएगी। मैं कर्नाटक सरकार को बधाई देता हूं कि उन्होंने इस विषय में करीब काफी पहल की, बड़ी तेजी दिखाई।
और उन्होंने बहुत बड़ी मात्रा में केरोसिन की खपत बचाई है और उसके कारण उनको काफ़ी मात्रा में धनराशि भी उपलब्ध हुई है, जो धनराशि उनको पहुंच गई है। एक अनुमान है, अगर सभी राज्य थोड़ा-थोड़ा करें और 25% भी खपत कम हो जाए, लोगों का कोटा कम नहीं करना है, लेकिन जो हकदार है उनको मिले, ये अगर हम कर लें 25%, तो एक अनुमान है कि 1600 करोड़ रुपया राज्यों को मिल सकता है। जो सब्सिडी बचेगी, जो राज्यों को देने का सरकार का फैसला है, ये बहुत बड़ा इंसेंटिव है। तो हम अगर हमारी व्यवस्था में सुधार लाएंगे तो इसका लाभ सीधा-सीधा राज्यों को मिलेगा। Inter state council centre state relation के साथ ही उन विषयों पर भी चर्चा का मंच है जो देश की बड़ी आबादी से जुड़े हुए हैं। कैसे नीति निर्धारण के स्तर पर इन मुद्दों को सुलझाने के लिए एक राय बनाई जा सकती है, कैसे एक दूसरे से परस्पर जुड़े विषयों को सुलझाया जा सकता है। अंबेडकर जी ने लिखा था कि भारत जैसे देश में सामाजिक सुधार का मार्ग उतना ही मुश्किल है, उतनी ही अड़चनों से भरा हुआ है जितना स्वर्ग जाने का मार्ग। जब आप सामाजिक सुधार की सोचते हैं तो आपको दोस्त कम, आलोचक ज्यादा मिलते हैं। अनकोट। आज भी बाबा साहब आंबेडकर की लिखी ये बातें उतनी ही प्रासंगिक है। इसलिए आलाच आलोचनाओं से बचते हुए हमें एक दूसरे के साथ सहयोग करते हुए सामाजिक सुधार की योजनाओं को आगे बढ़ाने पर जोर देना होगा। इनमें से बहुत सी योजनाओं की।